हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं द Excretory System. ये भी एक इंपॉर्टेंट ह्यूमन सिस्टम है और इससे भी क्वेश्चंस आने के चांसेस रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक्सक्रीशन एक प्रोसेस है जो कि केमिकल वेस्ट्स रिमूव करता है हमारे बॉडी से, मेनली नाइट्रोजनस। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात एक और है, हमारे बॉडी में जो डेफिकेशन की प्रोसेस होती है, मतलब जो फीसेस को एलिमिनेट करने वाली प्रोसेस होती है, वो एक्सक्रीशन नहीं है, वो बस अनडाइजेस्टेड फूड को पास आउट करने का प्रोसेस है। सिमिलरली जो CO2 की CO2 को हम लोग रिमूव करते हैं बॉडी से, वो भी एक्सक्रीशन की प्रोसेस में डायरेक्टली नहीं आता, उसे हम लोग रेस्पिरेशन का ही एक पार्ट मान लेते हैं। हम लोग कहते हैं कि ब्रीदिंग के दौरान ही वो प्रोसेस हो रही है और उसे उसके अंडर पढ़ा जाता है, उसके अंदर एनालाइज किया जाता है। इसीलिए मेनली जो हमारे सिस्टम्स होते हैं उन्हें Urinary System कहना ठीक है, क्योंकि इन्हीं को मेनली पार्टिसिपेट करना रहता है एक्सक्रीशन के प्रोसेस में। सबसे पहला है कि सबसे जो इम्पोर्टेंट सब्सटेंसेस ऐसे कौन-कौन से हैं जिन्हें एक्सक्रीट करना है, तो हमें पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर हमारे बॉडी के नॉर्मल प्रोसेसेस में प्रोड्यूस होते हैं। वाटर अलग-अलग सिस्टम्स में यूज हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लंग्स के थ्रू ब्रीद आउट जब हम लोग करते हैं तो उस समय निकल जाता है हमारे बॉडी से। अगला है नाइट्रोजनस वेस्ट। तो सिमिलरली जैसे हमारे बॉडी में प्रोसेसेस के दौरान ही कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बन रहे थे, वैसे ही ऐसे नाइट्रोजनस वेस्ट्स भी बनते हैं मेटाबॉलिक प्रोसेस के दौरान। इन नाइट्रोजनस वेस्ट्स को एक्सक्रीट करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर इन्हें अलाउ करने दी किया गया रहने के लिए हमारे बॉडी में, तो ये डेथ भी कॉज कर सकते हैं। जैसा हम लोग जानते हैं यूरिया, यूरिक एसिड और अमोनिया के बारे में, ये तीन तरह से एक्सक्रीशन किया जाता है हमारे बॉडी में, किस तरह से होता है इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। एक्सेस सॉल्ट, अगर मान लीजिए NaCl की क्वांटिटी ज़्यादा हो गई हमारे बॉडी में, तो वो हमारे बॉडी का ऑस्मो रेगुलेशन ख़राब कर सकता है। मतलब हमारे बॉडी में जो अलग-अलग सॉल्ट्स के कॉम्पोजिशन है उन्हें ठीक रखने के लिए इन सॉल्ट्स को भी एक्सक्रीट करना ज़रूरी है। इसके साथ ही जो वाटर सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं, विटामिन सी और विटामिन बी, इनको भी निकालना ज़रूरी होता है अगर ये एक्सेस अमाउंट में ले लिए जाएँ तो। हम लोग जानते हैं फैट सॉल्युबल विटामिन्स और वाटर सॉल्युबल विटामिन्स अलग-अलग होते हैं। फैट सॉल्युबल विटामिन्स को तो स्टोर करने के अलग-अलग प्रोसेस हैं हमारी बॉडी में, लिवर जैसे, उस तरह के प्रोसेस वाटर सॉल्युबल विटामिन्स के लिए नहीं है। इसीलिए आपने देखा होगा कि हमें जब भी विटामिन बी या फिर विटामिन सी जैसे विटामिन्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं तो वो एक टैबलेट एक दिन में या फिर वीकली 2-3 टैबलेट, क्योंकि अगर इन्हें एक्सेस में ले लिया जाए तो ये बाहर ही चले जाते हैं हमारे बॉडी के और ये यूटिलाइज नहीं हो पाते हैं बॉडी के अंदर। उसके बाद है वाटर। जैसा हम लोग जानते हैं वाटर को भी निकालना ज़रूरी है बॉडी से, आ, वैसे ही ऑस्मो रेगुलेशन के प्रोसेस के लिए। और बाइल पिगमेंट्स, बाइल पिगमेंट्स जैसा हम लोग जानते हैं आरबीसीज को जब ब्रेक डाउन किया जाता है लिवर के अंदर तो वहाँ पर बिलीरुबिन और बिलीवर्डीन करके दो पिगमेंट्स बनते हैं। बिलीरुबिन येलो कलर का होता है और बिलीवर्डीन जनरली ब्राउनिश कलर का होता है, तो इन पिगमेंट्स को भी हमारे बॉडी से निकालने की ज़रूरत होती है।
उसके बाद है एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स। हमारे बॉडी के जो मेजर एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं, पहला है kidney, sweat glands, lungs. Sweat glands हम लोग जानते हैं कि स्वेट और सेबेशियस ग्लैंड्स जो हमारे बॉडी के होते हैं उनके थ्रू भी बहुत सारे वेस्ट निकाले जाते हैं हमारी बॉडी से। इसीलिए कहा जाता है कि जब स्वेटिंग एक्सेसिव हो रही हो, इसका मतलब है कि बॉडी कुछ सब्सटेंसेस को रिमूव कर रहा है। मेनली सॉल्ट्स जो होते हैं वो रिमूव होते हैं। और हमने देखा है कि अगर एक्सेसिव स्वेटिंग, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो जाए तो हमारे बॉडी में सॉल्ट्स की कमी भी हो जाती है। उसका मेन कारण यही है कि इस स्वेट के साथ जनरली देखा जाता है कि ये जो सॉल्ट्स होते हैं वो भी बाहर आ जाते हैं। यहाँ पर किडनी के स्ट्रक्चर के बारे में बात की गई है। The kidneys are two bean shaped organs. इनकी लेंथ और विड्थ आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। Either side of the backbone and protected by the last two ribs. इन्हें प्रोटेक्ट करते हैं लास्ट टू रिब्स, ये ज़रूरी चीज़ है, ये आप याद रख सकते हैं। The right side kidney is slightly lower than the left one. ये भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है याद करने के लिए। राइट साइड की किडनी थोड़ी सी लोअर होती है लेफ्ट साइड के मुकाबले। आपने स्टमक का अगर स्ट्रक्चर देखा होगा तो आपने, आप समझ सकते हैं कि किस तरह से वो जो आ, हमारे ऑर्गन्स हैं अलग अलग वो अरेंज होते हैं हमारी बॉडी में, और इसी के कारण वहाँ पर अलग अलग जगहों पर, जैसा हमने ऊपर लंग्स में भी देखा था कि हार्ट को जगह देने के लिए एक लंग्स थोड़ी छोटी होती है, मतलब थोड़ी शिफ्टेड होती है, तो वैसा ही यहाँ पर भी हमारे बॉडी में दूसरे ऑर्गन्स को जगह देने के लिए ऐसे अरेंजमेंट्स किए जाते हैं। A tube, the ureter, arises from the notch hilum in the median surface of each kidney and connects behind with the urinary bladder in the lower part of abdomen. The front end of the ureter is somewhat expanded into the kidney and is called pelvis. The urine produced in the kidneys constantly flow through ureters and collects in the urinary bladder. ये Excretory System का एक डायग्राम है, इसे आपको पता होना चाहिए और ये डायग्राम आपको ड्रॉ करना भी आना चाहिए, क्योंकि हो सकता है आप अगर कोई एग्जाम सब्जेक्टिव टाइप का दें तो आपको ये चीज़ ड्रॉ करना भी हो, और ड्रॉ करने अगर आपको आता है कोई सिस्टम तो वहाँ पर आप याद बेहतर ढंग से रख पाते हैं अगर आपको ये चीज़ें पता हो तो। इसके साथ ही इसे सेपरेट करके हमारी बॉडी से भी थोड़ा सा दिखाया गया है। यहाँ पर एओर्टा और रीनल आर्टरी के भी हम लोग चीज़ें देख सकते हैं। रीनल आर्टरी वो आर्टरी है जो कि किडनीज के अंदर जाती है और रीनल वेन वो वेन है जो कि किडनीज के अंदर जाती है। एओर्टा हमने देखा है हार्ट से कनेक्टेड होता है डायरेक्टली, और यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर एक स्फिंक्टर होता है जो कि रोकता है हमारे यूरिन को बाहर आने से। The urine is intermittently emptied from the urinary bladder into the outside of the body through the urethra. The openings of ureters into the bladder are somewhat projecting and act like valves to prevent, uh, to protect the backflow of urine when the bladder contracts to pass out the urine. तो जब हमारे यूरिन पास आउट हो रहा हो उस समय ये वापस की तरफ न चली जाए, इसीलिए ऐसे प्रोजेक्टिंग होते हैं हमारे यूरेटर्स के ओपनिंग ब्लैडर्स की तरफ। ऊपर भी हमने देखा था, अगर आपने मिस कर दिया उस चीज़ को, कि यूरेटर्स की जो ओपनिंग किडनी में होती है वो पेल्विस का फॉर्मेशन करती है, क्योंकि एक्सपैंड हो जाते हैं ये किडनीज के अंदर जाते हैं। ये पेल्विस आगे चलकर हम लोग इसके फंक्शंस देखेंगे। यहाँ पर भी आप इस डायग्राम में ही देख सकते हैं कि ये इस तरह से यूरेटर जो किडनी में खुलता है तो किस तरह से ये एक्सपैंडेड होता है किडनी के अंदर। अगला है a sphincter guards the opening of bladder into the urethra and relaxes only at the time of urination. Urination के लिए जो टर्म है उसे मिक्ट्यूरेशन कहा जाता है। उसके बाद है इंटरनल स्ट्रक्चर जो किडनी का है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किडनी में मेनली दो सेक्शंस देखे जाते हैं, एक डार्क कॉर्टेक्स जो कि बाहर की तरफ होता है और एक इनर मेड्यूला जो कि थोड़ा लाइट होता है देखने में, अगर हमें डिफ्रेंशिएट करने की ज़रूरत पड़ी तो। Medulla compose of finely type substances arranged in several conical pyramids. यहाँ पर आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं कि इस तरह के पिरामिड्स बने होते हैं जो कि जिनका एक एंड इस पेल्विस में खुलता है, वही यहाँ पर लिखा हुआ है। The apex of each pyramid projects into the pelvis of the kidney. The kidney is composed of an enormous number of minute tubules called uriniferous tubules, या फिर नेफ्रॉन जिन्हें कहते हैं, या फिर रीनल ट्यूब्यूल्स या फिर किडनी ट्यूब्यूल्स। जैसा हमने देखा था कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में एल्वियोलाई एक फंडामेंटल यूनिट होते थे रेस्पिरेशन के, वैसे ही नेफ्रॉन्स यहाँ पर एक फंडामेंटल यूनिट है एक्सक्रीशन के। आपको ये याद रखना है कि किडनी के फॉर्मेशन में ये नेफ्रॉन सबसे मेजर रोल प्ले करते हैं। किडनी ट्यूब्यूल का जो स्ट्रक्चर होता है वो भी हमें पता होना चाहिए। यहाँ साथ ही साथ अगर आप इस डायग्राम को भी ऑब्जर्व करते चलें तो बेहतर होगा। यहाँ सबसे पहले एक बोमैन्स कैप्सूल होता है। बोमैन कैप्सूल एक थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर होता है, एक कप की तरह ये होता है और इसके अंदर एफरेंट आर्टियोल आता है और ईफरेंट आर्टियोल जाता है। अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ एफरेंट आर्टियोल वाइड है और इफरेंट आर्टियोल नैरो है। इसका क्या कारण है? ये होता है ताकि ये जो ब्लड अंदर आ रहा है ये बाहर जाते वक्त या फिर इस स्ट्रक्चर में ही रहते वक्त एक हाई प्रेशर पर हो। जैसा हम लोग जानते हैं, हमने देखा था आओटा से ब्लड आ रहा था इन किडनीज की तरफ, तो उसमें तो ऑलरेडी हाई प्रेशर में ब्लड था और इस प्रेशर को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए निकलने वाली आर्टरी को छोटा मतलब कम रेडियस का कर दिया जाता है, जिसके कारण यहाँ पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है और इसी के कारण यहाँ फिल्ट्रेशन होते हुए अंदर की तरफ चले जाते हैं सारे सब्सटेंसेस। वही हम लोग पढ़ेंगे आगे उसके बारे में। The outer concavity of the cup lodges a knot-like mass of blood capillaries called the glomerulus. The Bowman's capsule and the glomerulus together are called Malpighian capsule या फिर रीनल कैप्सूल. इस रीजन को Malpighian capsule कहा जाता है।
प्रॉक्सिमल और first convoluted tubule is the starting convoluted tubule to the tube, uh, first uh, starting convoluted region to the tubule. Proximal का मतलब नियरर होता है, तो इस तरह से आप इसका नाम याद रख सकते हैं। इसे पीसीटी कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म के लिए। ये बोमैन्स कैप्सूल के तुरंत बाद होता है। इसके बीच में एक लूप ऑफ हेनले आता है और फिर डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल हमें देखने को मिलता है। डिस्टल डिस्टेंस से आया है और ये दूर होता है, इसीलिए आप इसका नाम इस तरह से याद रख सकते हैं, उसे डीसीटी कहा जाता है। Bowman's capsule and the proximate convoluted part lie in the cortex, giving it a dotted appearance in sectional view. जब आप वो सेक्शनल व्यू देखेंगे किडनी का, रुकिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो कॉर्टेक्स में प्रेजेंट होते हैं ये दोनों पार्ट्स इस ट्यूब्यूल के, और जो लूप ऑफ हेनले होता है वो अंदर मेड्यूला की तरफ स्ट्रेच्ड होता है। आ, इस डायग्राम में आप देखें, लूप ऑफ हेनले इधर मेड्यूला की तरफ जाता है, नीचे की तरफ। Middle U-shaped part, loop of Henle, is shaped like hairpin. It is not convoluted. It runs in medulla to turn back and to re-enter the cortex to continue into the next convoluted region, जिसे डिस्टल कहा जाता है। Is the end part of the kidney tubule. It opens into a collecting duct. The collecting duct receives the contents of many kidney tubules and pours it as urine in the pelvis of the kidney. जैसा हमने ऊपर देखा था, मेड्यूला में जो पिरामिड्स होते हैं वो पेल्विस में खुलते हैं और यही कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स हेल्प करते हैं, कलेक्टिंग डक्ट जिसे कहते हैं, ये हेल्प करते हैं। कई सारे कलेक्टिंग डक्ट्स प्रेजेंट होते हैं और ये कलेक्टिंग डक्ट्स हेल्प करते हैं यूरिन को पहुंचाने में पेल्विस तक। पेल्विस के बाद वो यूरेटर और फिर वहां से यूरिनरी ब्लैडर में जाते हैं। ये वाला जो डायग्राम है ये याद रखना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि जो भी प्रोसेस हम लोग पढ़ेंगे वो इसी से रिलेटेड होगा। आपको तुरंत रिलेट करना होगा इसके अलग-अलग ऑर्गन से। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ कई सारे कवरिंग्स की तरह प्रेजेंट होती हैं। रीनल वेन और एफरेंट आर्टियोल के बाद जो आर्टरीज आती हैं वो पीसीटी और डीसीटी को कवर करती हैं। इसके साथ ही लूप ऑफ हेनले को भी कवर करके रखती हैं। ये चीज़ आप याद रखिएगा, आगे हम लोग एक प्रोसेस पढ़ने वाले हैं जिसमें ये काम आएगा। Blood supply to the kidney tubules कैसे होता है, तो एफरेंट आर्टियोल्स से आती है और एफरेंट आर्टियोल से जाती है। एफरेंट आर्टियोल वाइडर होता है एफरेंट आर्टियोल का जो विड्थ होता है उससे, और एफरेंट आर्टियोल इस तरह से इसीलिए होता है ताकि प्रेशर बढ़ाया जा सके। इसके बाद ये सेकेंडरी कैपिलरी नेटवर्क में ब्रेक कर जाता है एफरेंट आर्टियोल। ये भी याद रखने वाली ज़रूरत वाली चीज़ है, क्योंकि यही सेकेंडरी कैपिलरी नेटवर्क हमें बाद में जो हम देख रहे हैं अब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करेगा, सो कि सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होता है वहाँ पे सब्सटेंसेस का। तो अभी के लिए आप याद रखें जो फंक्शन ऑफ किडनी फॉर्मेशन किस तरह से होता है, यहाँ पर दो प्रोसेसेस आते हैं, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन और रीअब्जॉर्प्शन। जो चीज़ें मैंने आपको ऊपर याद रखने के लिए बोली थी वो यहाँ पर काम आएंगी। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, क्योंकि अफरेंट और इफरेंट आर्टियोल्स के विड्थ में डिफरेंस होता है, इसीलिए प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है वहाँ पर। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन इसी प्रेशर का रिजल्ट है। इतने ज़्यादा प्रेशर से जब बोमैन्स कैप्सूल पर लगता है तो वहाँ पीछे की तरफ से बाहर आ जाते हैं जितने भी लिक्विड पोर्शन है, और जो भी सॉलिड वेस्ट या फिर लार्ज साइज वेस्ट होता है वो यहीं पर रुक जाता है, जबकि लिक्विड वाला पार्ट इधर की तरफ या फिर जो छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इस तरफ चले जाते हैं। इसी प्रोसेस को अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहा जाता है। अल्ट्रा क्यों? क्योंकि बोमैन्स कैप्सूल के जो छेद होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, और फिल्ट्रेशन इसीलिए क्योंकि वो फिल्टर कर देता है दो अलग-अलग पार्ट्स में उस ब्लड के फ्लूइड को। ग्रेट प्रेशर बनता है वहाँ ग्लोमेरुलस में। The reason for this great pressure, efferent arteriole narrow होता है एफरेंट से, ये चीज़ें हमने पढ़ ली। This high pressure causes the liquid part of the blood to filter out from the glomerulus. The filtration under extraordinary force is called ultrafiltration. इतना ज़्यादा फोर्स वहाँ लगता है, इसी कारण से उसे अल्ट्राफिल्ट्रेशन कहते हैं। During ultrafiltration, almost all liquid part of blood, including urea, glucose, amino acids, comes out of the glomerulus and passes into the funnel-shaped cavity of the Bowman's capsule. ये आप देख सकते हैं, ये जो कैविटी है यहाँ, ये फनल के शेप की है, तो इस फनल शेप कैविटी में चली जाती है। The glomerulus filtrate consists of water, urea, salt, glucose and other plasma solutes. यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी निकल गई हैं, जैसे ग्लूकोज, सॉल्ट और वाटर। यही सारी चीज़ें रीअब्जॉर्ब होंगी अब, उसी को सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन कहा जाता है। हम लोग देखते हैं उसके बारे में। The thicker part of blood left behind glomerulus after ultrafiltration, namely the two kinds of corpuscles, proteins and other large molecules are carried forward through afferent arteriole. Thus the blood proceeding away from the glomerulus is relatively thick. ये चीज़ भी याद रखने वाली है कि एफरेंट, पहला चीज़ तो वो था कि एफरेंट आर्टेरियोल वाइड होती है, और दूसरा ये कि जो ब्लड इफरेंट आर्टेरियोल से निकलता है, मतलब इफरेंट आर्टेरियोल के थ्रू निकलता है, वो थिक होता है एज कंपेयर टू जो अफरेंट के थ्रू आ रहा था। अगला हम लोग आते हैं रीअब्जॉर्प्शन पे। इसे सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर सारे सब्सटेंसेस रीअब्जॉर्ब नहीं होते। मेनली जो चीज़ें हमारे लिए यूज़फुल हैं, जैसे वाटर जो एक्स्ट्रा चला गया था या फिर जो ग्लूकोज हमें चाहिए, वो सारी चीज़ों को फिर से एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। इसको जो एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होती है वो पीसीटी, डीसीटी और हेनलेज लूप में मेनली होती है। वाटर मोस्टली एब्जॉर्ब कर लिया जाता है यहीं पर, उसके बारे में हम लोग थोड़ा और आगे पढ़ेंगे कि कैसे वाटर को रेगुलेट किया जाता है। अभी के लिए हमें देखना है कि सेलेक्टिव इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि वाटर का जो नॉर्मल कंसंट्रेशन है ब्लड में उसे भी बहुत डिस्टर्ब नहीं किया जाता है। मतलब ये जो यूरिन से, हाँ, यूरिन नहीं बना है अभी, ये जो डाइल्यूट सॉल्यूशन से एब्जॉर्प्शन हो रहा है उसमें बहुत ज़्यादा वाटर अगर हम लोग एब्जॉर्ब कर लेंगे तो ब्लड का नॉर्मल सॉल्यूशन डाइल्यूट हो जाएगा। इससे भी कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो वो सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए ये किया जाता है कि सेलेक्टिवली रीअब्जॉर्ब कर लिया जाए। और उसके बाद एक और स्टेप होता है जिसे ट्यूब्यूलर सेक्रीशन कहते हैं। ये मेनली डीसीटी में देखा जाता है कि पोटेशियम और ड्रग्स जैसे पेनिसिलिन, ये सारी चीज़ों को सेलेक्टिवली क्या किया जाता है, वापस यूरिन में मिला दिया जाता है इस डीसीटी के अंदर। इसीलिए इसे ट्यूब्यूलर सेक्रीशन कहते हैं क्योंकि ट्यूब्यूल्स में जाकर ये सेक्रीशन होती है और ये सर्टेन सब्सटेंसेस की होती है, इसीलिए इसे भी सेलेक्टिव माना जा सकता है। उसके बाद है कि जो इसके बाद बचा रीअब्जॉर्प्शन होने के बाद उसे यूरिन कहते हैं और वही यूरिन कलेक्टिंग डक्ट्स में कलेक्ट हो जाती है और वापस वहाँ से यूरेटर में जाती है, यूरेटर से यूरिनरी ब्लैडर और फिर मिक्चुरेशन के थ्रू वो एक्सक्रीट हो जाती है बाहर की तरफ। पार्ट्स ऑफ रीनल ट्यूब्यूल एक बार फिर से यहाँ पर आप देख सकते हैं, उनके फंक्शंस के साथ ये दिया हुआ है। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसे भी आप एक बार रिवाइज कर लें या कॉपी में कहीं पर लिख के रख लें। उसके बाद है यूरिन का एक्सक्रीशन। यूरिन में पेरिस्टालसिस होती है। वेव्स जो सो, जैसा हमने डाइजेस्टिव सिस्टम में देखा था कि पेरिस्टालसिस के थ्रू फूड नीचे की तरफ जा रहा था, वैसे ही यहाँ पर भी वेव्स का फॉर्मेशन होता है जिसे पेरिस्टालसिस कहते हैं, और यहाँ पर ग्रेविटी का भी सपोर्ट मिलता है नीचे जाने में। यूरिन को एक्सपेल किया जाता है यूरिनरी ब्लैडर से यूरेथ्रा के थ्रू, जिसे हमें पेनिस ऑफ मेल्स में देखा जाता है, और डायरेक्टली किया जाता है फीमेल्स में। इसके बाद रिलैक्सेशन होता है स्फिंक्टर मसल्स का, जो कि यूरिनरी ब्लैडर के स्फिंक्टर को खोल देता है, और इसी प्रोसेस को मिक्ट्यूरेशन कहा जाता है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ यूरिन याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये ट्रिवियल इन्फॉर्मेशन है। आप बस देख लें कि इसकी वॉल्यूम और इसका पीएच क्या है, ये चीज़ें याद रखने वाली हैं थोड़ी सी। आप इसका वॉल्यूम और पीएच बस जान लें और एक रफ आइडिया रखें दिमाग में अगर आपसे वो चीज़ पूछ दी जाए तो। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ यूरिन, आपको मेनली बस केमिकल्स के नाम याद रख लेने हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें अवेलेबल होती हैं यूरिन में, आपको क्या आ, उनके परसेंटेज हैं वो याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ये याद रखें कि यूरिया, क्रिएटिनिन, यूरिक एसिड जैसी चीज़ें यहाँ प्रेजेंट होती हैं। अब नॉर्मल कंस्टिट्यूएंट्स भी कभी-कभी यूरिन में आ जाते हैं, जैसे ब्लड सेल्स। ये हेमाटूरिया के कंडीशन में देखा जाता है, इसमें ब्लड पास कर जाता है यूरिन के साथ, क्योंकि यहाँ यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन, किडनी स्टोन या ट्यूमर के कारण। आपको इनके कॉजेज भी याद रखने हैं इन डिजीजेस के नामों के साथ। उसके बाद है ग्लाइकोसूरिया, जिसमें ग्लूकोज पास हो जाता है, इसे डायबिटीज़ मेलिटस भी कहते हैं, जो कि शुगर डायबिटीज़ कहलाता है। डायबिटीज़ मेलिटस के बारे में हम लोग एंडोक्रीन वाले वीडियो में भी थोड़ा सा पढ़ेंगे।
टेस्ट ऑफ यूरिन, इससे भी पता लगाया जा सकता है डायबिटीज़ की कंडीशन के बारे में। अगर स्वीटिश टेस्ट है तो ऐसे यूरिन पर एंट्स गैदर कर जाती हैं और ये कंडीशन डायबिटीज़ मेलिटस की तरफ या फिर शुगर डायबिटीज़ जिसे कहते हैं उसकी तरफ इंडिकेट करता है। और अगर शुगर टेस्टलेस है तो ये डायबिटीज़ इंसिपिडस की तरफ इंडिकेट करता है। उसके बारे में भी हम लोग एंडोक्रीन वाले वीडियो में देखेंगे। वहाँ डायबिटीज़ इंसिपिडस में क्या होता है कि ADH हार्मोन कम रिलीज़ होता है और इसके कारण वाटर जो एक्सपेल होने लगता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है यूरिन के थ्रू, और इसीलिए जो कॉन्सेंट्रेशन होती है यूरिन की कम हो जाती है और यहाँ पर टेस्टलेस हो जाता है यूरिन। ADH का मतलब होता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, इसके बारे में हम लोग नीचे देखेंगे। इसके साथ ही एल्ब्यूमिन अगर रिलीज़ हो रहा है, ये हाई ब्लड प्रेशर के कारण होता है। इसमें बोमान्स कैप्सूल की परमिएबिलिटी बढ़ जाती है, मतलब इससे ज़्यादा सब्सटेंसेस रिलीज़ होने लगते हैं और यही देखा जाता है इसमें एल्ब्यूमिन रिलीज़ में। उसके साथ ही बाइल पिगमेंट्स कभी-कभी रिलीज़ हो जाते हैं। हेपेटाइटिस जिसे जॉन्डिस कहा जाता है, उसमें देखा जाता है कि येलो कलर्ड पिगमेंट्स काफ़ी ज़्यादा रिलीज़ होने लगते हैं यूरिन के थ्रू। उसके बाद है रेगुलेट कैसे होती है यूरिन आउटपुट, तो पिट्यूटरी ग्लैंड और डायूरेसिस। डायूरेसिस एक कंडीशन है, इसमें क्या होता है कि इंक्रीज्ड प्रोडक्शन ऑफ यूरिन होने लगता है। ये क्यों होता है? ADH hormone, anti diuretic hormone, जैसा मैंने आपको बताया था, ये कम प्रोड्यूस होता है उस समय ये इंक्रीज्ड प्रोडक्शन ऑफ यूरिन होने लगता है। कुछ सब्सटेंसेस को डायूरेटिक सब्सटेंसेस कहा जाता है, जैसे liquid diets, tea, coffee, alcohol, ये सारे ADH हार्मोन्स के प्रोडक्शन को कम कर देते हैं या फिर वाटर कंटेंट को बहुत बढ़ा देते हैं बॉडी में, जिसके कारण डायूरेसिस की कंडीशन देखने को मिलती है। उसके बाद ऑस्मोरेगुलेशन कैसे होता है, तो इसमें मेनली आपको यही जानना है कि यूरिनेट अगर हम लोग कम टाइम करते हैं समर्स में और than in winters and the urine is urine pass is generally thicker, ये देखा जाता है इसी कंडीशन के कारण। समर्स में क्या होता है कि वाटर एक्सपेल हो जाता है, उसके साथ कुछ सॉल्ट्स भी रिलीज़ हो जाते हैं, जो कि ऑस्मोरेगुलेशन स्वेटिंग के थ्रू भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। वो चीज़ विंटर्स में नहीं होती और इसी कारण से विंटर्स में यूरिन ज़्यादा होता है और जनरली थिकर देखा जाता है समर्स में जो यूरिन पास होता है, क्योंकि वाटर कंटेंट कम होता है बॉडी के पास। कोलेरा की कंडीशन में क्या होता है कि वोमिटिंग और वाटरी बॉल्स देखने को मिलता है। इंटेस्टाइन्स अब्जॉर्ब नहीं कर पाती वाटर, जैसा हम लोग जानते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में भी बचे खुचे वाटर का अब्जॉर्प्शन होता है, वो वाटर अब्जॉर्ब नहीं हो पाता, उसके किडनी में रीअब्जॉर्ब करना पड़ता है वाटर्स को बहुत ज़्यादा, और ये पेशेंट की डेथ भी कर सकता है क्योंकि यूरेमिया हो जाता है उसे, मतलब यूरिया की कॉन्सेंट्रेशन बहुत बढ़ जाती है, यूरिया पॉइजनिंग हो जाती है और इसके कारण पेशेंट की डेथ भी हो सकती है।
उसके बाद हम लोग देखते हैं मिसलेनियस इंफॉर्मेशन। आर्टिफिशियल किडनी एक नया डेवलपमेंट है साइंस में, जिसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं कि किडनीज़ में किडनी ख़राब होने की कंडीशन में कई बार क्या होता है कि हमें पेशेंट को हम लोग बचा सकते हैं ये आर्टिफिशियल किडनीज़ का यूज़ करके, ये डायलिसिस प्रोसेस के थ्रू। इसमें क्या होता है कि हम किडनी लाइक इन्वायरमेंट बना देते हैं जिससे ये ब्लड को पास कराया जाता है पूरी तरह से दो तीन बार, और इसमें क्या होता है कि सिर्फ मेनली जो चीज़ें होती हैं वो सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन वाली नहीं होती। जैसे किडनी में जो स्टेप्स होते हैं उनमें से जो अननेसेसरी स्टेप्स हैं उन्हें हटा दिया जाता है। जैसे ब्लड से ब्लड को पूरी तरह से पास कराया गया और उससे सिर्फ उन्हीं चीज़ों को ऑस्मोसिस करवाया जाता है जो कि हार्मफुल है, जिनकी ज़रूरत नहीं है। बाकी कॉन्स्टिट्यूएंट जो कि इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं उनका कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूशन में और ब्लड में सेम रखा जाता है ताकि वो अंदर बाहर ना हो और ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी ना देखने को मिले। इसके साथ ही जब ब्लड को बाहर निकाला जाता है डायलिसिस के लिए तो उसमें ऐसे पिगमेंट्स मिलाए जाते हैं ताकि ब्लड क्लॉट ना कर जाए बाहर आके। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। डायलिसिस पर ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, आपको बस पता होना चाहिए कि ये आखिर प्रोसेस करता क्या है। इसी के बाद एक्सक्रीटरी सब्सटेंसेस के बारे में एक टेबल यहाँ दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसके बारे में भी। और इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म हुई। Thank you.